बहुत बहुत स्वागत है बच्चों आपका व्युत्पत्ती में और मैं हूँ सिधार थरितश और आप देख रहे हैं व्युत्त्ती चैनल व्युत्त्ती की आज की पाटशाला में अपना जो रहेगा चर्चा का विश्य है वो रहेगा गौस का नियम खुली सत्य है बंद सत्य है जिसे हिंदी में तो खुली सत्य ही बंद सत्य ही बोलते हैं लेकिन इंग्लिश में बोलते हैं इसे जो नेक्स्ट पॉइंट डिसकेशन का रहेगा वो रहेगा आपका कुल फ्लक्स क्या है साथी साथ कुछ घन कोड की भी चर्चा करेंगे क्योंकि ये घन कोड उन विध्यारतियों के लिए बहुत लावप्रद है जो हमारे आयाईटी जेई तथा नीट की तैयारी कर रहे है शुबात का जितनी भी चर्चा रहेगी मैं नीट और जेई के लिए कॉमन रखूंगा और आपके साथी साथ याद रखेगा बच्चो नीट की जो तैयारी कर रहे हैं अपने लोग वो अब ये मान के चलें कि आपको में सि जाएंगे ही हो जाएगा लेकिन वो पांच-दस मिनिट आप जब जिन्दिगी के देखो के ना तो आपको याद आएगा कि कितने लाप प्रत थे हो सकता है कि आप कई बार वीडियो बीच में छोड़ देते हो लेकिन आप इस बात को याद रखिएगा कि ये जो आप 10-10 मि अगर आपने ऐसे ही पड़ाई को लगाए तो आपके और पूरे परिवार के इस भारत वर्ष के दिन नो में परिवर्टन हो सकता है अच्छे दिन शायद हमाली कोई राज नेता ला पाए या ना ला पाए लेकिन हम खुद अपनी अपने कर्म शक्ती से ला सकते हैं तो चल बंद सर्फेस जिसे बोलते हैं खुली सता हैं ख्लोजड सर्फेस जिसे बोलेंगे बंद सता है या बंद प्रस्ट खुला प्रस्ट ठीक है बंद सता है सर्फेस और बिटा क्या बोल सकते हैं इसे बोल सकते हैं खुली खुला प्रस्ट खुली नहीं खुला प्रस्ट और इससे क्या बोल सकते हैं बंद प्रस्ट अब बंद प्रस्ट और खुला प्रस्ट है क्या क्या देखिए जैसे कि मान लेते हैं बई मानना क्या यह है यह मेर mobile की screen आप ध्यान से देखिएगा या फिर मैं आपको देखा हूँ जैसे कि एक sheet है paper की sheet है तो आप देखिए कि इस paper की sheet के boundary पे जितने भी point exist करते होंगे वो इधर से तो गिरे हुए है पर इधर तरफ से चलना चालो करूं तो एक कहीं ना कहीं मैं इसकी सीमा पर पहुंच जाओंगा तो ये खुला प्रेस्ट है और अगर मैं बंद प्रेस्ट की बात करूं जैसे में पास एक गोला है या sphere है या ball है इसकी मैं एक तो बिंदू से चलू और घूमता चलता जाओं चलता जाओं चलता जाओं बापिस मैं इसी प्रेस्ट और बंद प्रेस्ट पहली बात दूसरी बात जो बच्चों हमें करनी चाहिए गौस का नियम समझने के लिए क्या है का अभी देखेंगे कि कुल फ्लक्स का मतलब क्या होता है कुल फ्लक्स क्या तात्पर रहे है आपका कुल फ्लक्स से ठीक है क्या सबस्ते हम कुल फ्लक्स से कुल फ्लक्स तो बेटा कुल फ्लक्स का मतलब है कि जितना अंदर आ रहा है फ्लक्स और जितना बाहर जा रहा है फ्लक्स उनका कुल मान कितना है मतलब अंदर आ रहे वाले को हम निगेटिव लेंगे और बाहर जा रहे वाले को हम positive लेंगे ध्यान से समझता हैं बहुत असान शब्दों में आपको मैं cause कर नहीं हम सब जा दूँगा यह मेरी guarantee है बहुत असान शब्दों में तो cool flux का मतलब क्या है cool flux बराबर outgoing flux और ज्यादा अच्छे से बोले outward flux जो बाहर की दरफ निकल लाए उसे कह लेते हो positive और minus inward flux आपका जो अंदर की दरफ आ रहे है उसे कह लेते हैं हम लोग negative इसलिए यहाँ पर negative sign लगाई दिया है अब यहाँ पर मतलब लगा ले ना inward में दो बार लगा लो तो बहुत से deep हो जाएगा अब बिटा अगर मान लो एक बात करें कि दो रेकाएं अंदर आ रही है ठीक है और यही दो रेकाएं बाहर निकल गई तो क्या ऐसी परस्तिती में जितना flux in हुआ क्या उतना ही flux out हुआ बिलकुल हुआ न तो अगर मैं पूछू कुल flux तो आपका in और out दोनों बराबर है तो किता हो जाएगा flux net flux वो हो जाएगा zero क्या हो जाएगा zero तो मतलब यह बात एक बहुत मेहत्वपूर है द्यान से समझना अब मैं आपसे पूछू कि एक हमारे पास closed surface है closed surface यानि कि बंदप्रस्ट है और यह यहाँ पर point charge रखाए इस point charge की वजह से बिटे जो आपकी field निकल रही होगी वो कुछ इस तरीके से निकल रही होगी ऐसे करके बनेगा याद करिएगा याद आया ऐसे मैंने बताया थी ना field lines जब पढ़ाई थी आपको यानि कि वैदुद बल लेखा है जब पढ़ाई थी ऐसे तो इस परिस्तिती में बेटा देखो जब बाहार चार्ज रखा है तो जितना flux अंदर गया उतना ही बाहर आया तो कुल flux कितना हो गया कुल flux की बात कर रहा हूं मैं याद रखना इस बात को कुल flux बेटा आपका हो गया 0 कुल flux कितना हो गया 0 जब charge बहार है अब आ लेते हैं कि charge जो है इस बंद फ्रस्ट के अंदर आ गया यह अपना फिर से इस फेर है बिटे इस इस फेर के अंदर चार्ज रखा हुआ है तो field lines देखो ऐसे निकलेंगी पुना हाँ इस प्रस्ट से अच्छा अब सारी की सारी field lines प्रस्ट के बहार निकल लही है एक ही बार कट कर रही है field lines बिटा एक ही बार कट कर रही है और बाहर की तरफ जा रही है इस पर कित्ती बार कट कर रही है दो बार कर रही है एक बार यहां पर कट कर रही है दूसरी जगे कट कर रही है तो बाहर जा रही है तो जितना flux अंदर आ है उतना ही बाहर नि तो यहाँ पर net flux positive है और आपका total 0 नहीं है तो मतलब अगर surface के बाहर charge रखा है बंद सतह के या बंद प्रस्ट के बाहर charge रखा है तो आपका cool flux उस प्रस्तिती में उस charge की वज़े से 0 होगा और अगर सतह के अंदर बंद प्रस्ट के अंदर charge रखा है तो उस प्रस्तिती में उस charge की वज़े से उस charge की ही बात कर रहा हूं मैं के वल उस charge की वज़े से जो flux होगा वो 0 नहीं होगा तो यही gaus ने observe किया और इसका एक नियम दिया क्या नियम दिया है तो आइए देखते हैं gaus का नियम बात करते हैं बच्चों gaus की नियम की तो क्या है gaus का नियम ये है gaus का नियम तो किसी बंद प्रष्ट से निकलने वाला कुल फ्लक्स, याद रखीएगा कुल फ्लक्स, कुल फ्लक्स उस बंद प्रष्ट से घिरे आवेश, जिसे हम कह रहे हैं QN Closed, तता एपसालम नौट के अनुपात के बराबर होता, ये एक बहुत ही महतपूर बात है, जैसे की मैं जो की एक बंद है, ठीक है, ऐसे एक आपकी क्या है, काल्पनिक प्रष्ट है, बेटा, इस काल्पनिक प्रष्ट को, काल्पनिक बंद प्रष्ट, जिसे बोलते हैं Gaussian Surface, याद रखिएगा इसे और क्या बोलते हैं, Gaussian Surface, तो एक आपकी एक Gaussian Surface है, आप इसके अंदर मार लेते हैं Q1 चार्ज रखा है यहाँ पर यहाँ पर एक और चार्ज रखा है Q2 रखा है यहाँ पर बेटा Q3 रखा है यहाँ पर बेटा आपका Q4 रखा है तो QN Closed का मान कित्ता हो गया इस बंद प्रस्ट से घिरे कुल आवेश का मान QN Closed क्या है बंद प्रष्ट से घिरे लिखते जाएगे बच्चे साथ साथ है ना घिरे कुल प्रष्ट का मान कुल आवेश का मान ठीक है यह क्या हो गया आपका? क्यों एन क्लोज्ड हो गया अब इस परस्तिती में जो कुल फ्लक्स निकल रहा होगा आपका यह कुल फ्लक्स बराबर होगा किसके? अच्छा, क्यों एन क्लोज्ड की वैल्यू जिससे हमें बेटा हम क्यलकुलेट करेंगे मान लेते हमारा एक क्यू टू निकेटिव चार्ज है तो हम क्या लेखेंगे? क्यू 1 प्लस क्यू 2 प्लस क्यू 3 और क्या हमारा क्यू 4 एक निकेटिव चार्ज है तो माइनस क्यू 4 लिखेंगे तो इसकी वज़े से कुछ फील्ड लाइन्स अंदर भी आ रही होंगी जिसको हमने सब्स्ट्रेक कर दिया तो हम क्या कर रहे है? कुल आउटवर्ड फ्लक्स की बात कर रहे है नेट आउडवर्ड फ्लक्स तो ये नेट आउडवर्ड फ्लक्स फाइनेट बराबर होता है क्यू एंग लोजड बाई एपसलेम नॉट ये गौस का नियम है ठीक है? आसान है अब कुल फ्लक्स को किस तरीके से लिख सकते हैं देखें फाइन नेट अगर लिखना होता है किसी बंद फ्रेस्ट से निकलने वाला कुल फ्लक्स तो इसे लिखा जाता है E.TS और यह अपना integration है अब यह surface आपकी closed surface है तो हमें closed बताने के लिए हमें ऐसे लगाना पड़ता है यह goal सा इसका उतलाब closed है और किस पर integrate कर रहे हैं हम एक सतह पर कर रहे हैं तो surface के लिए S लगा देते हैं तो यह आ गया इसको दूसरे तरीके से ऐसे भी लेख सकते हैं E.TS is equal to Q enclosed by epsilon naught यह भी आपका गौस का ही नियम है लेकिन integral form में है ठीक तो यह गौस का नियम है असान है समझने के लिए कोई difficult बात नहीं है अब बात करते हैं इसके बाद इसके उपर आधारित प्रिश्ण भी है प्रिश्णों को भी देखेंगे लेकिन उस में प्रूफ भी देखना है तो पहले हम प्रूफ समझेंगे उसके आध कुश्ण देखेंगे गौस की नियम पे अब बिटा कोस का नियम का सिद्धी गरण के लिए या प्रूफ के लिए हमें चाहिए एक और टूल जिसे हम कहते हैं घंकोड घंकोड को बिटा English में आपके बोला जाता है solid angle यह solid angle आपने NCRT के first chapter physical word वाला chapter unit and dimension में पड़ा था यह supplementary unit होती है याद है आपको angle के साथ आता है अगर बीटा हम बात करें कि एक angle क्या होता है तो angle हम एक तल में बात कर रहे हैं यह arc के जो अंतिम बिंदू है यह जहां पर मिल रहे हैं ठीक है तो यह जो बीच का rotation है जहां से मैं पहुँच पाँगा गुमाओ का नाप हम angle से लेते हैं अगर आप angle यह किसमें एक तल में है यह दुई विमिये बात हो गई अगर 3D बात होती है इसको ऐसे समझिएगा कि पिटा आपके पास एक soccer ball है या football है जिससे बोलते हैं football पे काले सफेद से चक्के बने हुए होते हैं एक चक्का मैंने कुछ इसी तरीके से यहां पर दिखाया है इस चक्के के अगर हर एक बिंदू को मैं यहां पर देखना चा यह जो यहां पर कौन बन रही है न यह जो कौन है इस कौन को मैं solid angle का हूंगा solid angle का जो map है वो क्या होगी तो यह देखो अगर माल लेते हैं इसका surface area जो यह surface है यह मैं आपको अलग करके दिखा देता हूँ highlighter से दिखा देता हूँ जैसे यह जो surface है यह जो yellow हो गई है आपकी सर्फेस ये जो सर्फेस है ये सर्फेस कितना बिंदू ओपर ये बिंदू हो है आपका ठीक है इस बिंदू ओपर कितना solid angle बना रहा है क्या बना रहा है बच्चे solid angle तो यहाँ पर कितना solid angle बना रहा है बिंदू ओपर इसका मावन देखो तो प्रिष्ट से दूरी ले लो ये R और प्रिष्ट का छेत्रफल किता है प्रिष्ट का छेत्रफल है आपका प्रिष्ट का छेत्रफल है बेटे आपका किता है S है S और प्रिष्ट से दूरी कित्ती है दूरी है आपकी प्रिष्ट से बिंदू की दूरी आर तो आपका जो solid angle है जिसे हम omega से दिखाते हैं यह solid angle है घंकोण है बिटा यह घंकोण बराबर हो जाएगा S upon R square ठीक है? असान है अब इसको हम मैं आपको बताने जा रहा हूँ इसको mathematically vector format में कैसे लिखा जाए तो इसको भी समझते है मान लेते हैं एक surface है अपने पास यह surface area element है यह elementary surface area है यह surface ds है तो इसका vector होगा क्या? ds vector अब इस surface की वज़े से किसी बिंदू p पर बनने वाले solid angle की हमें करनी है calculation तो किस तरीके से किया जा सकता है? आईए समझते हैं इस चीज़ को तो मैं क्या करता हूँ? यह सबसे पहले इस तरीके से यह बना लिया यह देखिए यह अब यहाँ पे जो यह आपकी कौन बन रही होगी ना इस कौन की वज़े से हमें देखना है solid angle किता बन रहा होगा यह कौन का ही मान जो है वो आपका solid angle है इस तरीके से बिटा यह जो कौन बन रही है ना शंकू जो बन रहा है आपका यह बिटा solid angle है यह तो इसका हम solid angle जो होगा इसे हम omega कहते हैं देखो एक और चीज समझना बच्चे अब ये ना r vector है क्या है ये r vector ये r vector है पिछली परस्तिती में आपका जो r vector था वो ds के साथ में था अभी यहाँ पर ds के बीच में और r vector के बीच में एक theta code बन रहा है तो हमें लिखना है इस छोटी सी surface की वज़े से इस छोटी से surface की वज़े से आपका इस p बिंदू पर घंकोड बनेगा वो भी तो छोटा ही रहेगा रहेगा ना जिससे हम d omega बोलेंगे तो ये d omega को हम calculate कर रहे हैं ये बराबर होगा ds cos theta divided by r square जहां पर theta r vector तथा ds के बीच का ही code है और dot product के format में इसे लिखा जा सकता है ds dot r cap r square अगर ds dot r cap को यहां मैं rough में करके दिखाता हूं एक दम तो कितना आएगी value ds dot r cap तो ds का परिमार r cap का परिमार into cos theta होगा क्योंकि r cap एक unit vector है तो उसका परिमार 1 होगा तो जो कि ds cos theta ही हो गया ठीक है तो इस तरीके से यह do में कहा गया अब बेटा अगर मुझे total देखना है कि total कितना flux होगा पूरी अगर अभूती surface तो हम क्या कर देते इसका कर देते integration surface की उपर तो यहाँ पर आपका total solid angle आजाता है ds vector dot r cap बटे r square यह जितनी भी चीज़े हैं यह बच्चे मैं आपको वहाँ बता रहा हूँ जो iatje में पढ़ाया जाता है ठीक है तो इस बात को याद रखेगा बहुत important चीज़े हैं घंकोन के वारे में हैं तो यह आपका integration के साथ में उमेगा आ जाएगा किसी बंदप्रस्ट की वज़े से किसी बंदप्रस्ट के अंदर के अंदर किसी बिंदू पर किसी बिंदू पर कुल घंकोन के मान की कुल घंकोन कितना होगा यह जानना है तो बिटा आपको याद होगा कि अगर हम simple कोन की बात करते हैं तो उस परिस्तिती में किसी भी आपके जैसे वरत है वरत के केंदर पर कुल कोन कितना होता है 360 डिगरी जैसे आप टू पाई बोल दे तो इसी तरीके से यहाँ पर हम देखेंगे कि आपका वरत तो नहीं हो सकता लेकिन एक गोला है यहाँ पर 2D शेप या 3D शेप की वज़े से बात कर रहें न तो यह आपका 3D शेप में क्या है गोला है गोले की तृज्जा भी होगी गोले की तरिज्या है capital R तो इस गोले की तरिज्या अगर capital R है तो इस बिंदू ओपर इस गोले की वज़े से कुल घंगोड किता बना तो इसका मान देख लेते हैं इसका मान जो आएगा देखे हमने घंगोड का क्या formula बढ़ाता है S upon R square S यानि की surface area S क्या है आपका surface area एक गोले का कुल surface area किता होता है बच्चो 4 pi R square जहां पर R उसकी तरिज्या है तो आपने ये रख दिया तो ये हमें किता मिला 4 pi 4 pi मिल गई भाई 4 pi जिसे इसकी unit क्या होती है stay radian क्या होती है इसकी unit stay radian याद रखियेगा तो आपका किसी विंदू पर कुल surface जो है कोई बंद सतय के अंदर किसी विंदू पर किते का कुल solid angle बनाती है 4 pi का ठीक है तो ये हमने सीखा अब हम कुलाम के नियम का प्रियोग करके हम gauze के नियम का सिद्धी करण करेंगे तो जल्दी से अपनी नोड़ बुक पे heading डालीजेगा gauze के नियम का सिद्धी करण ठीक है इसे देखते हैं फिर आईए बच्चों देखते हैं gauze के नियम का पुष्टी करण या विद्पत्ती अब देखिए अपने पास ना एक बंद प्रष्ट है जिसे flux का मान phi net is equal to आना चाहिए कितना आना चाहिए ये आना चाहिए आपका q enclosed जो की q ही है बटे epsilon not आईए देखते हैं कि ये क्या आता है या नहीं आता है तो हमें पहले देखना पड़ेगा flux तो ये काम करते हैं इस छोट इस पूरी surface का एक छोटा सा भाग ले लेते हैं जो r दूरी पे हैं और इसको हम कहते हैं ये ds surface area element है इससे ds को हम ले लेते हैं और इसकी बज़े से हम देखते हैं field कितनी आ रही है ये ds surface area element कुछ इस तरीके से है ठीक है ये हो गया आपका e electric field और ds भी कुछ इसी तरीके से radially outward ही होगा अब इस ds area element की बज़े से cool flux जो छोटा सा निकल रहा होगा d5 होगा इस d5 का मान e.ds होगा जैसे हम क्या लिख सकते हैं e ds अब यहाँ पर अगर आप cos theta लेना चाहें तो वो भी ले सकते और नहीं लेना चाहें तब भी कोई ज़्यादा अंतर नहीं आएगा तो d5 is equal to यह छोटा सा flux जो इस ds से निकल रहा है यह कितना होगा e ds अब आप सोचें कि इस r दूरी पर बिंदू charge q की वज़े से कुल वैद्चेतर की तीवरता कितनी होगी तो इसे equation number 1 लिख लेते हैं e की value होगी 1 upon 4 pi epsilon not q by r square इतनी होगी अब इसको हम समीकर संक्या 2 लिख लेते हैं और इसको वहाँ पर रख देंगे तो कितना होगा 1 upon 4 pi epsilon not q by r square ds cos theta अब अगर हम आप देखें तो d5 1 upon 4 pi को ऐसे ही रखो और q को ऐसे ही रखो ds upon cos theta by r square की बात की जाए तो इसका मान कितना होगा याद है अभी थोड़े देर पहले solid angle हम लोगोंने पढ़ा था उसमें लिखा है तो बेटे ये d5 is equal to q upon 4 pi epsilon not और ये हो जाएगा d omega अब हमें देखना है कुल flux तो हमें करना पड़ेगा integrate अब q तो constant है तो हमें d omega का भी integration करना पड़ेगा अब किसी बंद first की बज़े से कुल कितना d omega आता है तो उसकी value है 4 pi तो phi is equal to क्या जाएगा q upon 4 pi epsilon not into 4 pi 4 pi से 4 pi cancel q by epsilon not भई आ गया तो gos के नियम का हमने कर लिया सिद्धी करन तो ये आ गया 5 net is equal to q by epsilon not तो बच्चों आज के lecture में इतना ही रखते हैं आगले lecture में होने वाले हैं बहुत सारे question gos के नियम के उपर तो जरूर next वीडियो को देखेगा तब तक के लिए जैहन मस्ती से पढ़ते रहें सीखते रहें और जुड़े रहें वित्पत्ति के साथ चैनल पर पहली वा रहें तो जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा वीडियो पसंद आई तो लाइक भी कीजिएगा बाई बाई मheldआए कीजिए कीजिएगा मेरा जाइ कीजिएगा स्पिएगा